प्रधानमंत्री से जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं वो सारे क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा क्या है, प्रधानमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? तो प्रधानमंत्री की नियुक्ति भारत का राष्ट्रपति करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, संसदीय तंत्र में वह व्यक्ति प्रधानमंत्री चुना जाता है जो निम्न का नेता होता है। तो वह किसका नेता होता है? तो निम्न सदन में बहुमत दल का नेता होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, मंत्रिमंडल संघ की बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? तो भारत का प्रधानमंत्री करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार की कम से कम कितनी उम्र होनी चाहिए? तो कम से कम 25 वर्ष होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के प्रधानमंत्री, तो भारत के प्रधानमंत्री जो है लोकसभा में बहुमत दल के नेता होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, प्रधानमंत्री कौन बनता है? तो प्रधानमंत्री कौन बनता है? जिसका लोकसभा में बहुमत दल का नेता होता है वही प्रधानमंत्री बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कांग्रेस द्वारा समर्थन वापस लिए जाने के कारण ही त्यागपत्र देना पड़ा। तो किसको देना पड़ा था? तो चौधरी चरण सिंह को भी देना पड़ा था, चंद्रशेखर को भी देना पड़ा था और जो है एच डी देवगौड़ा को भी देना पड़ा था। तो सभी लोगों को देना पड़ा था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, संसदीय शासन प्रणाली में वास्तविक कार्यपालिका शक्ति किसके पास होती है? तो वास्तविक कार्यपालिका शक्ति जो है किसके पास होती है? तो प्रधानमंत्री के पास होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संसदीय शासन प्रणाली सर्वप्रथम किस देश में विकसित हुई? तो संसदीय शासन प्रणाली जो है सबसे पहले ब्रिटेन में विकसित हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, भारतीय संविधान के अनुसार तथ्यात्मक संप्रभुता निवास करती है। तो किस में निवास करती है? यह जो है प्रधानमंत्री में निवास करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, योजना आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? तो योजना आयोग का अध्यक्ष प्रधानमंत्री होता है। नेक्स्ट प्रश्न है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 74 से 75 किन विषयों पर विचार करते हैं? तो 74 और 75 जो है किस पर विचार करते हैं? मंत्रिपरिषद पर विचार करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में प्रधानमंत्री तब तक अपने पद पर रहता है जब तक उसे प्राप्त है। जब तक उसे क्या प्राप्त है? लोकसभा का विश्वास प्राप्त है, तब तक वह अपने पद पर रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के प्रधानमंत्री का कार्यकाल कितना होता है? तो भारत के प्रधानमंत्री का कार्यकाल जो है जब तक उसे लोकसभा के बहुमत का समर्थन प्राप्त हो तब तक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, वह प्रधानमंत्री कौन था जिसे संसद ने मतदान द्वारा अपदस्थ कर दिया था? तो वह कौन था? तो वह जो है बीपी सिंह थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का प्रधानमंत्री निम्नलिखित किस प्रक्रिया से बनाया जाता है? तो भारत का प्रधानमंत्री जो है नियुक्ति के द्वारा बनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय एकता परिषद यानी एनआईसी का अध्यक्ष कौन होता है? तो राष्ट्रीय एकता परिषद का अध्यक्ष प्रधानमंत्री होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री का पद ग्रहण करने के समय निम्न में से कौन संसद के किसी भी सदन का सदस्य नहीं था? तो कौन नहीं था? तो बी पी वी जो है नरसिंहा राव नहीं थे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, निम्नलिखित में से कौन प्रधानमंत्री का शपथ ग्रहण करने के समय राज्यसभा का सदस्य थी या था? तो कौन था? तो श्रीमती इंदिरा गांधी थी। अगला प्रश्न है, प्रधानमंत्री का पद ग्रहण करने के समय निम्न में से कौन विधानसभा का सदस्य था? तो कौन था? एच डी देवगौड़ा थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अविश्वास प्रस्ताव के कारण सर्वप्रथम किस प्रधानमंत्री को अपने पद से त्यागपत्र देना पड़ा था? तो सबसे पहले कौन, किसने त्यागपत्र दिया था? तो मोरारजी देसाई को देना पड़ा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने प्रधानमंत्री को समकक्षों में प्रथम कहा है? तो किसने कहा है? तो मोरले ने कहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मंत्रिमंडलीय तानाशाही का विचार किसकी देन है? तो मंत्रिमंडलीय तानाशाही का विचार म्यूर की देन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने मंत्रिमंडलीय पद्धति को राज्य रूपी जहाज का स्टीयरिंग व्हील कहा है? तो किसने कहा है? तो म्यूर ने कहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के प्रथम उप प्रधानमंत्री कौन थे? तो भारत के पहले उप प्रधानमंत्री जो है सरदार वल्लभ भाई पटेल थे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, वह प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे जिन्होंने संसद सत्र में उपस्थिति हुए बिना ही त्यागपत्र दे दिया था? तो कौन थे? चौधरी चरण सिंह थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामूहिक रूप से मंत्रिपरिषद किसके प्रति उत्तरदायी होता है? तो मंत्रिपरिषद जो है लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मंत्रिपरिषद व्यक्तिगत रूप से उत्तरदायी होता है। तो मंत्रिपरिषद जो है व्यक्तिगत रूप से राष्ट्रपति के प्रति उत्तरदायी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मंत्रिमंडल का गठन कौन करता है? तो मंत्रिमंडल का गठन सिर्फ केंद्रीय मंत्रीगण करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत के प्रथम गृह मंत्री कौन थे? तो स्वतंत्र भारत के पहले गृह मंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल थे। क्वेश्चन हमारा क्या है, ऐसे प्रथम प्रधानमंत्री जिनके विरुद्ध लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव लाया गया, तो किनके विरुद्ध लाया गया था? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू के प्रति लाया गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, संघीय मंत्रिपरिषद अपने आचरण के लिए किसके प्रति उत्तरदायी होता है? तो यह अपने आचरण के लिए किसके प्रति होता है? लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय गणराज्य में वास्तविक कार्यकारी प्राधिकरण निम्नलिखित में से किसके पास होता है? तो यह जो है मंत्रिपरिषद के पास होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के संविधान के अनुच्छेद पचहत्तर तीन के अनुसार मंत्रिपरिषद निम्नलिखित में से किसके प्रति सामूहिक रूप से जिम्मेदार होता है? तो यह लोकसभा के प्रति जिम्मेदार होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद चौहत्तर और पचहत्तर किन विषयों पर विचार करते हैं? तो चौहत्तर और पचहत्तर जो है मंत्रिपरिषद पर विचार करते हैं। क्वेश्चन हमारा क्या है, संघीय मंत्रिपरिषद से त्यागपत्र करने वाला प्रथम मंत्री कौन था? तो कौन थे? श्यामा प्रसाद मुखर्जी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, स्वतंत्र भारत के प्रथम वित्त मंत्री कौन थे? तो स्वतंत्र भारत के पहले वित्त मंत्री डॉक्टर जॉन मथाई थे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, अभी तक पद पर रहते हुए कितने प्रधानमंत्रियों की मृत्यु हुई है? तो कितने लोग की मृत्यु हुई है? तो तीन लोगों की मृत्यु हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मंत्रिपरिषद में कितने स्तर के मंत्री होते हैं? तो मंत्रिपरिषद में जो है तीन स्तर के मंत्री होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के केंद्रीय मंत्रिपरिषद की बैठक की अध्यक्षता करते हैं तो कौन करते हैं? प्रधानमंत्री करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, भारतीय संविधान के निम्नलिखित प्रावधानों में से कौन सा प्रावधान मंत्रिपरिषद की नियुक्ति तथा पदच्युति को विवेचित करता है? तो कौन सा आर्टिकल करता है? तो आर्टिकल 75 करता है। तो हमारा क्या है, कोई व्यक्ति संसद के किसी भी सदन का सदस्य हुए बिना केंद्र में कितनी अवधि तक मंत्री रह सकता है? तो कितने अवधि तक रह सकता है? तो छः महीने तक रह सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब तक लोकसभा के प्रस्तुत अविश्वास प्रस्ताव सर्वाधिक बार किस प्रधानमंत्री की सरकार के खिलाफ रखे गए हैं? तो किसके खिलाफ रखे गए हैं? तो इंदिरा गांधी के खिलाफ रखे गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रावधान भारत में मंत्रिपरिषद रख सकती है? तो कौन सा प्रस्ताव रख सकती है? तो विश्वास प्रस्ताव रख सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा भारत में प्रशासन पर विधायी नियंत्रण का एक साधन नहीं है? तो कौन सा नहीं है? सदन का विघटन नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संघीय मंत्रिपरिषद में सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है? तो कितनी हो सकती है? तो लोकसभा के कुल सदस्य का पंद्रह परसेंट हो सकती है। क्वेश्चन क्या है, स्वतंत्र भारत की प्रथम मंत्रिपरिषद में प्रधानमंत्री कुल कितने सदस्य थे? तो कितने सदस्य थे? तो यह जो है छत्तीस सदस्य थे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, स्वतंत्र भारत के प्रथम मंत्रिमंडल में केंद्रीय शिक्षा मंत्री कौन थे? तो कौन थे? मौलाना अबुल कलाम आजाद थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? भारत में स्वतंत्रता के पश्चात प्रथम मंत्रिमंडल कानून मंत्री कौन थे? तो कौन थे? बी आर अंबेडकर थे। क्वेश्चन क्या है? भारत का वह प्रधानमंत्री जिसने संसद की हैसियत से संसद के उन सभी संयुक्त अधिवेशनों में उपस्थिति दर्ज कराई जो स्वतंत्र भारत के इतिहास में अब तक संपन्न हुए हैं, तो कौन है? तो अटल बिहारी वाजपेयी थे।